पाठ सात, लिंग, Gender. कविता गाएँ। सूरज की किरणें आते हैं, सारी कलियाँ खिल जाते हैं। अंधकार सब खो जाती है, सब जग सुंदर हो जाती है। चिड़ियाँ गाते हैं मिलजुल कर, बहती हैं उनके मीठी स्वर। ठंडा ठंडा हवा सुहानी, चलता है जैसी मस्तानी। बच्चों, इस कविता में किरणें और कलियाँ शब्दों की पहचान मादा स्त्री के रूप में हो रही है तथा अंधकार और जग शब्दों की पहचान नर पुरुष के रूप में हो रही है। संज्ञा शब्दों की इस पहचान को Vyakaran में लिंग कहते हैं। इसीलिए Hindi के नियमों के अनुसार निम्नलिखित वाक्य सही होंगे। किरणें आती हैं, कलियाँ खिल जाती हैं, चिड़ियाँ गाती हैं, सुहानी हवा चलती है, अंधकार खो जाता है, जग सुंदर हो जाता है तथा मीठे स्वर बहते हैं। भाषा में प्रत्येक संज्ञा शब्द की पहचान या तो नर के रूप में होती है या मादा के रूप में। Vyakaran में इसी पहचान को लिंग कहते हैं। इसी आधार पर लिंग के दो भेद हो जाते हैं, लिंग पुल्लिंग, स्त्रीलिंग। पुल्लिंग मैस्कुलिन। जो संज्ञा शब्द नर या पुरुष वर्ग के सदस्यों के बारे में बताते हैं वे पुल्लिंग वर्ग में आते हैं, जैसे आदमी, दादाजी, ट्रक, हवाई जहाज़ आदि। स्त्रीलिंग फेमिनिन। जो संज्ञा शब्द मादा या स्त्री वर्ग के सदस्यों के बारे में बताते हैं वे स्त्रीलिंग वर्ग में आते हैं, जैसे औरत, दादी जी, रेलगाड़ी, पुस्तक आदि। इस तरह प्रत्येक संज्ञा शब्द या तो पुल्लिंग होता है या स्त्रीलिंग। कुछ और जानें, कुछ शब्दों के लिंग नहीं बदलते, जैसे डॉक्टर, इंजीनियर, राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री आदि। ध्यान रखिए, यदि संज्ञा शब्द के लिंग की जानकारी नहीं है तो उसे वाक्य में प्रयोग के आधार पर सीखा जा सकता है, जैसे बच्चे ने आम खाया, आम पुल्लिंग। बच्चे ने रोटी खाई, रोटी स्त्रीलिंग। नीचे कुछ पुल्लिंग तथा स्त्रीलिंग शब्दों के उदाहरण दिए जा रहे हैं। पुल्लिंग स्त्रीलिंग, चाचा चाची, बेटा बेटी, घोड़ा घोड़ी, बकरा बकरी, दादा दादी, नौकर नौकरानी, सेठ सेठानी, जेठ जेठानी, देवर देवरानी, गायक गायिका, बालक बालिका, लेखक लेखिका, सेवक सेविका, नायक नायिका, माली मालिन, धोबी धोबिन, पुजारी पुजारिन, नाती नातिन, चूहा चूहिया, गुड्डा गुड़िया, चिड़ा चिड़िया, बूढ़ा बुढ़िया, शेर शेरनी, भील भीलनी, ऊंट ऊंटनी, मोर मोरनी, छात्र छात्रा, पंडित पंडिताइन, पति पत्नी, श्रीमान श्रीमती, बैल गाय, पिता माता, भाई बहन या भाभी, वर वधू। हमने सीखा लिंग से स्त्री या पुरुष जाति का पता चलता है। Hindi भाषा में दो लिंग होते हैं, पुल्लिंग और स्त्रीलिंग। पुल्लिंग वर्ग में वे शब्द आते हैं जिनकी पहचान पुरुष वर्ग के सदस्य के रूप में होती है। स्त्रीलिंग वर्ग में वे शब्द आते हैं जिनकी पहचान स्त्रीलिंग वर्ग के सदस्य के रूप में होती है। प्रत्येक संज्ञा शब्द या तो पुल्लिंग वर्ग में आता है या स्त्रीलिंग वर्ग में।